Hello everyone, welcome to rpscstudyhub. RAS mains exam के अब कुछ ही दिन बचे हैं। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अब बचे हुए दिनों में हमारी अंतिम दिनों की Ranniti क्या हो, यानी लास्ट के दिनों में हम क्या क्या चीज़ों को फॉलो करें जिससे कि हमारा सिलेक्शन हो, हमारे मेंस में काफ़ी अच्छे नंबर आएँ। क्योंकि फाइनल तो हमें इंटरव्यू के बाद ही डिसाइड हुआ, लेकिन मेंस के जो मार्क्स है, जैसा कि मैंने पहले ही बताया, काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अगर मेंस में ही आप अच्छे मार्क्स ले आएंगे तो सिलेक्शन जो है आपका काफ़ी हद तक हो जाता है। ठीक है, तो समय को ना वेस्ट करते हुए हम बात करते हैं कि सभी साथियों की तैयारी की यात्रा में कुछ सबसे असहज करने वाले पड़ाव आते हैं। उन्हीं में से एक है मुख्य परीक्षा से पहले के चार दिन। ना ठीक से पढ़ते बनता है और ना ही छोड़ते। इतने पेपर, सब्जेक्ट, टॉपिक्स, क्या पढ़ा जाए क्या छोड़ा जाए, और कभी-कभी लगता है कि मैं पढ़ तो रहा हूँ या पढ़ तो रही हूँ लेकिन याद कुछ भी नहीं हो रहा है। लेकिन ये सबके साथ है, ये बिल्कुल कॉमन चीज़ है कि हाँ मेरे को तो कुछ याद ही नहीं है, ऐसे लग रहा है मेरे को तो कुछ भी नहीं आता है। एक हद तक सभी के साथ होता है, बिल्कुल सही बात है। अब सबसे बड़ी बात यह है कि पेपर जो है, हमारा सिलेबस बहुत बड़ा है और काफ़ी चीज़ें हैं, तो हम जब पढ़ने लगते हैं, अब लास्ट के दिनों में क्या है, हमें थोड़ा टेंशन होने लग जाता है कि नहीं मुझे तो कुछ भी याद नहीं है, कुछ भी पढ़ा हुआ नहीं है। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। एग्ज़ाम हॉल में जब आप जाओगे ना तो आपको जैसे जैसे आप पेपर लिखना शुरू करोगे तो आप दस मिनट में ही आपको चीज़ें जो है वो याद आने लग जाएंगी, हाँ ये भी मैंने पढ़ा हुआ है। अगर आपने अच्छी तैयारी करी है, आपने काफ़ी अच्छे खासे मॉक टेस्ट जो है वो लिखे हैं, प्लस में आपने सिलेबस भी पूरा अच्छे से कवर करा है, एक एक टॉपिक को आपने जो सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है पढ़ा है, तब तो आपको चीज़ें रिकॉल ज़रूर होगी एग्ज़ाम में। तो ये तो आप घबराएं बिल्कुल भी नहीं कि मुझे कुछ भी याद नहीं है, क्योंकि एग्ज़ाम के लास्ट दिनों में टेंशन में या फिर जो अपनी हार्मोनल बॉडी जो है वो टेंशन में जो है अलग तरीके से बिहेव करती है। तो जितना आप कूल एंड काम रहेंगे, रिलैक्स रहेंगे, मेडिटेशन और योगा ये भी आप इस लास्ट के दिनों में कर सकते हैं। इवन एग्ज़ाम के एक दिन पहले भी आप मेडिटेशन और योगा करेंगे तो आपको काफ़ी बेनिफिट होगा इसका। फिर यह तैयारी का कोई मानक नहीं होता है, ना कोई पैमाना होता है, बिल्कुल करेक्ट, क्योंकि सबका जो है तरीका बिल्कुल तैयारी का अलग होता है। कोई मॉक टेस्ट ज़्यादा लिखता है, कोई बिना मॉक टेस्ट करे भी मेंस को काफ़ी अच्छे मार्क्स से पास कर लेता है। तो सबका तरीका बिल्कुल अलग होता है, जिससे कि यह सिद्ध हो जाए कि अब तैयारी अपनी पूर्ण हो चुकी है और सही दिशा में है और चयनित होने का कोई एक निश्चित मार्ग भी नहीं है। बिल्कुल सही है, सबके अलग अलग मार्ग होते हैं, जैसे कोई ऑफलाइन पढ़ता है, कोई ऑनलाइन पढ़ता है, सब कोई ऑनलाइन नोट्स बनाता है, कोई ऑफलाइन नोट्स बनाता है, कोई शॉर्ट बनाता है, कोई लॉन्ग, सबका जो है तैयारी करने का तरीका बिल्कुल अलग होता है। तो अगर आपने सही दिशा में तैयारी करी है और सिलेबस को पूरा कवर करा है, ठीक है, एक आध टॉपिक टॉपिक छूट भी जाता है वो कोई फ़र्क नहीं है, लेकिन फिर भी जो सिलेबस में मेंशन है काफ़ी हद तक अगर आपने उसको करा है तो आप निश्चित रूप से आपको वहाँ पे चीज़ें रिकॉल होएगी।
ऐसे में प्रत्येक व्यक्ति की Ranniti अलग-अलग हो सकती है, तरीका अलग-अलग हो सकता है। जो आपने Ranniti बनाई है वह ठीक थी या गलत, उसे केवल परीक्षा का दिन और परिणाम ही सिद्ध कर सकता है। एक्चुअली बात यही है कि अगर आपने एग्ज़ाम हॉल में टेंशन नहीं ली, बिल्कुल रिलैक्स रहे, तो जितना आप रिलैक्स रहेंगे एग्ज़ाम हॉल में, प्लस में अब आने वाले जो दो से तीन दिनों में है, खूब पानी पीते रहिए, डिहाइड्रेशन जो है वो उसकी समस्या ना हो, प्लस में आप खान पान में भी अपना जो है ध्यान रखें, बाहर का कम खाना खाने की कोशिश करें, लाइट खाएँ, तो उससे क्या रहेगा, आपका जो है आपको बॉडी भी जो है लाइट फील होगी और आप पेपर को अच्छे से लिख पाएंगे। पानी है ना, लिक्विड आप जो है ज़्यादा से ज़्यादा लें इस, इस टाइम में। इसलिए अपनी Ranniti और अपनी तैयारी पर पूर्ण विश्वास करें। अपने चुने हुए रास्ते और Ranniti की दूसरों से तुलना बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि ये समय अब तुलना का है ही नहीं, तुलना नहीं, अभी तो बस अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखें कि हाँ मेरी तैयारी पूर्ण है। अगर आपका सिलेबस नहीं भी हुआ है थोड़ा बहुत, तो भी आप में अपने आप में कॉन्फिडेंस रखें, हाँ मैंने जो पढ़ा है वही आएगा, प्लस में मैं पेपर अच्छे से कर, अच्छे से अच्छा करके आऊँगी या करके आऊँगा। उस हिसाब से जो है आपको पेपर का अटैम्प्ट करना है। अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा तो आप उसको स्किप कर दीजिए, जो आ रहे हैं पहले उन प्रश्नों को कर दीजिए। यहाँ केवल एक ही नियम है, जो सफल उसकी Ranniti, किताबें और नोट्स सही माने जाते हैं। बिल्कुल सही बात है। आप जितने भी वीडियो प्लस में जितने भी आप नोट्स देखेंगे बुक्स वगैरह में, उन्हीं लोगों की स्टोरियाँ हैं जो सक्सेस हैं। तो आपकी स्टोरी भी कब बनेगी? जब आपका सिलेक्शन होगा। तो अगर आपका सिलेक्शन होता है तो आपकी Ranniti सफल मानी जाएगी, ऑब्वियस सी बात है। और जो असफल होता है उसकी Ranniti किसी को पता ही नहीं होती है, ठीक है। अभी दिमाग पर इस बात को लेकर जोर न डालें कि इतनी मेहनत के बाद भी कुछ याद नहीं हो रहा है। जैसा कि मैंने पहले भी बताया, परीक्षा के शुरू के पाँच दस मिनट के बाद अपने आप फ्लो बन जाता है, क्योंकि आप अगर आप टेंशन में रहेंगे तो वो फ्लो बनने में थोड़ा टाइम लग जाता है। लेकिन आप अगर रिलैक्स, कूल एंड काम होकर पेपर को लिखेंगे और एक दो दिन पहले तक ही आप अपने आप को प्रिपेयर करते चाहिए कि हाँ पेपर में सब पॉजिटिव होगा, सब अच्छा आएगा, सब सभी क्वेश्चन वो आएंगे जो मुझे आते हैं, ईजी आएंगे, ठीक है, देखा जाएगा, जो भी आप एकदम अपने आप को सकारात्मक रूप से रखें, मजबूत रखें, अपने आप फ्लो बन जाएगा और याद आना शुरू हो जाएगा। उसके बाद हमें पता भी नहीं चलेगा कि कब तीन घंटे निकल जाते हैं। जो चीज़ें आपने पढ़ी है वह निश्चित ही दिमाग में याद आएंगी। यह काम उस पर छोड़ दें और सब कुछ याद रहना परीक्षा में सफल होने के लिए ज़रूरी नहीं है, ठीक है। इसके बजाय ज़रूरी क्या है? ज़रूरी ये है कि अगले तीन से चार दिन तक जो भी प्लान और Ranniti आपने निर्धारित की है उसके अनुसार अपनी तैयारी को फाइनल टच दे, उसे पूर्णता प्रदान करें। इतने महीनों की तैयारी के बाद अंतिम दिन तक खुद को तैयारी के साथ बनाए रखना और परीक्षा के दिन अपनी मेहनत का हंड्रेड परसेंट उपयोग करना ही सबसे ज़रूरी है। तो इसके लिए सबसे ज़रूरी है कि आप टेंशन ना करें, अपनी हेल्थ का ध्यान रखें, मेडिटेशन और योगा हो पा हो सके तो वो भी करें। साथ में क्या करें, जो भी अपने के कीवर्ड्स हैं या आपके जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, स्कीम्स है, जो भी आपको जब जो भी आपके उत्तर में काफ़ी हेल्पफुल हो तो उनको आप एक बार के लिए दोहरा सकते हैं। ज़्यादा डीप में नहीं घुस के ऊपर ऊपर से आप जो है चीज़ें देख सकते हैं। प्लस में अगर आपके माइंड में कोई टॉपिक आ गया है कि हाँ अरे ये क्या था और आपको वो याद नहीं है, तो उसको तुरंत आप देखिए कि हाँ इसमें ये पॉइंट्स है। ऐसा नहीं कि हाँ ठीक है बाद में देख लेंगे। अगर आपके माइंड में इस टाइम पे कोई भी क्वेश्चन चल रहा है, कोई भी टॉपिक चल रहा है कि हाँ ये टॉपिक कैसे था क्या था, क्योंकि इस टाइम पे क्या है चीज़ें एक साथ बहुत ज़्यादा फ्लो में घूमती है। अगर जो चीज़ आपके दिमाग में आ रही है और आपको आती है तो उसको तो आप मत देखिए, लेकिन अगर आपके दिमाग में ऐसा कोई टॉपिक या प्रश्न आ गया है जो आपको नहीं आता तो उसको आप तुरंत कॉपी या बुक जहाँ से भी आपने पढ़ा है उसको खोल के देखिए कि क्या उसमें उत्तर है। तो उससे क्या होगा, आपको एग्जाम तक वो याद भी रहेगा और हो सकता है कि वो एग्जाम में आ भी जाए, क्योंकि मोस्ट ऑफ चांसेस होते हैं कि उनको लास्ट में जो चीज़ें याद आती हैं वो एग्जाम में आ भी जाती है, क्योंकि मेरे साथ तो ये बहुत बार होता था। जो भी बुक सोर्स शॉर्ट नोट्स आपने परीक्षा के अंतिम दिनों में रिवाइज़ करने के लिए रखे हैं उन्हीं को रिवाइज़ आप करते रहेंगे। शॉर्ट नोट्स बनाए होंगे आपने अपने तरीके से, जो भी नोट्स बनाए होंगे उनको आप देखते रहिए। प्लस में निबंध के लिए क्या होता है, कोटेशन अपन काफ़ी बार याद करते हैं, इंग्लिश या हिंदी हो तो वो कोटेशन भी एक बार आप महत्वपूर्ण जो टॉपिक्स है जैसे महिला हो गया, पर्यावरण हो गया, इसके अलावा जलवायु परिवर्तन हो गया, सोशल मीडिया हो गया, साइबर क्राइम अभी बहुत चल रहा है, तो ये कुछ पाँच छः टॉपिक हैं, उनके ऊपर आप कोटेशंस या कुछ अच्छी अच्छी लाइनें जो हैं उनको भी आप दिमाग में रखिए, लास्ट टाइम पर उनको भी दोहराएँ। हाँ, अगर आपके आंसर या कंटेंट में कुछ वैल्यू एडिशन का मटेरियल, तथ्य बिंदु मिल रहे हो तो उन्हें जरूर फ्रेमिंग में ऐड कर सकते हैं। अभी लास्ट टाइम पे मान लो कि आपके दिमाग में आ रहा है कि मैं कुछ क्वेश्चन दिमाग में आ गया, उसका आप डायग्राम फ्लो चार्ट कि मैं किस किस तरह से बनाऊंगा, प्लस में कंपेरिजन वाले क्वेश्चन होते हैं उनमें लेफ्ट साइड पक्ष विपक्ष जो भी होता है उनके क्वेश्चन को आप ऐसे बनाना, सकारात्मक नकारात्मक, उनमें आप बीच में लाइन खींच के लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट में लिख सकते हैं। कोई फ्लो चार्ट फ्लो चार्ट बन सकता है, कोई वेन डायग्राम बन रहा है तो उसको बनाइए आप। कोई भी डायग्राम आपके दिमाग में आ रहा है तो प्रश्नों के उत्तर में आप उनका समावेश जरूर करिए, तथ्य आप जरूर डालें, क्योंकि आरपीएससी को तथ्य जो है वो काफ़ी काफ़ी अच्छे लगते हैं, तो तथ्यों के आधार पर जो है कई बार मार्क्स जो है बहुत अच्छे मिल जाते हैं। तो बुलेट पॉइंट्स बनाइए, आपको जिस तरह से भी अच्छा करना है, मतलब आपका प्रेजेंटेशन जो है वो काफ़ी अच्छा होना चाहिए। तो लास्ट में आप इनको भी थोड़ा ध्यान रख सकते हैं कि मेरे को आंसर किस तरह से फ्रेमिंग करनी है, इस तरह से फ्रेमिंग करनी है, ठीक है। तो अगर इस तरह से कोई आपको मटेरियल मिल रहा है तो उसको आप एक बार सरसरी नज़र से देख सकते हैं। लेकिन बाकी मेरा कहना यही है कि आप बिल्कुल रिलैक्स रहिए, कूल रहिए, काम रहिए, और एग्ज़ाम जो है एग्ज़ाम ही तो है, पास होगा तो ठीक है, नहीं लेकिन आपने तैयारी अच्छी करी है तो पास तो होना ही है। ये भी अपने आप में विश्वास रखिए कि मैंने तैयारी अच्छी करी तो मेरा सिलेक्शन तो कंफर्म होगा ही होगा। इतना अगर आप पॉजिटिवनेस रखेंगे तो आपका पे, पेपर जो है वो डेफिनेटली ही अच्छा जाएगा। So all the best for exam. Thank you for watching this video.